Hello friends, welcome to Upasana cooking. आज की हमारी रेसिपी है मटर पनीर। आज हम ये रेस्टोरेंट और ढाबे जैसा मटर पनीर घर पर बनाएँगे, या कहूँ तो उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी बनेगी ये मटर पनीर की सब्ज़ी। और जब भी हम घर पर मटर पनीर बनाते हैं तो ढाबे और रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट नहीं आता, लेकिन आज मैं आपको सिखाऊँगी बहुत ही आसान तरीके से परफेक्ट टेक्सचर वाली ये स्वादिष्ट मटर पनीर की सब्ज़ी बनाना। और घर पर आप ये मटर पनीर आसानी से बना पाओगे, क्योंकि ना ही हम इसमें काजू और क्रीम का यूज करेंगे, फिर भी ये मटर पनीर की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो आइए शुरू करते हैं मटर पनीर बनाने की आज की ये रेसिपी। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक पैन या कढ़ाई। मैंने यहाँ पर ये कढ़ाई ली है और इसमें दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है और अब इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च डालेंगे और साथ ही इसमें रफली चॉप किए हुए दो प्याज डालेंगे। प्याज को दो तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हमें इन्हें इतना पकाना है कि इनका कच्चापन निकल जाए। अब प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है तो अब इसमें डालेंगे ये रफली चॉप किए हुए चार लाल टमाटर। लाल टमाटर डालने से ग्रेवी का कलर अच्छा आएगा। आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अब ये नमक को मिक्स कर लेंगे। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इन्हें ढककर पाँच छः मिनट के लिए पकाएँगे और गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। पाँच छः मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए, अब गैस को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा करके मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। मैंने प्याज और टमाटर को ठंडा करके और थोड़ा पानी डालकर मिक्सर ग्राइंडर में चला लिया है और इनका इस तरीके का पेस्ट बना लिया है। ये बिल्कुल रेडी है। चलिए तो अब चलते हैं अपनी गैस की तरफ। अब एक पैन या कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तीन बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। तेल में एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को चटकने देंगे और गैस के फ्लेम को लो पर रखेंगे। और अब इसमें एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और जैसे ही आप इसमें ये लाल मिर्च पाउडर डालें, बस हल्का सा मिक्स करके इसमें डालेंगे ये प्याज और टमाटर का पेस्ट।
इस तरीके से लाल मिर्च पाउडर में ये प्याज और टमाटर का पेस्ट डालने से पनीर की ग्रेवी का कलर अच्छा आता है। अब इन्हें मिक्स करके इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। गैस के फ्लेम को लो पर रखेंगे। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच किचन किंग मसाला पाउडर। अगर किचन किंग मसाला पाउडर नहीं है तो आप इसमें एक चम्मच और धनिया पाउडर डाल दीजिएगा। आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक इसमें थोड़ा ध्यान से डालिएगा, क्योंकि आधा छोटी चम्मच नमक हमने शुरू में टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए भी डाला था। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब गैस के फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और अब ये सभी मसालों को प्याज और टमाटर के पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इस मिक्सचर को ढककर तीन चार मिनट के लिए पका लेंगे। आप चाहें तो इसे एक बार बीच में चला भी सकते हैं ताकि ये नीचे जले ना। हमें इसे पकाते हुए तीन चार मिनट हो गए हैं और ये देखिए, इस मसाले से थोड़ा थोड़ा तेल निकलना शुरू हो गया है। और अब हम इस मसाले को लगातार चलाते हुए तब तक पकाएँगे जब तक कि इसमें से तेल अच्छे से रिड्यूस नहीं हो जाता। और आप देख सकते हैं कि मैं इसे कंटिन्यू चला रही हूँ। अब ये मसाला क्वांटिटी में भी आधा हो गया है और इसका कलर पहले से डार्क हो गया है। अब इसमें से तेल भी रिड्यूस हो गया है। अगर आप ये स्टेप करेंगे तो मटर पनीर की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। तो आप इस स्टेप को ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें ये दो बड़ी चम्मच पनीर का पेस्ट डालेंगे। ये पेस्ट बनाने के लिए आप जैसे पनीर की साइड बच जाती है, आप वो भी ले सकते हैं। बस आप पनीर में थोड़ा पानी डालकर एकदम बारीक पेस्ट बना लीजिएगा। अगर ये पनीर का पेस्ट ना डालना चाहें तो आप इसमें दो बड़ी चम्मच काजू का पेस्ट डाल सकते हैं या मलाई भी डाल सकते हैं, मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे डालने से मटर पनीर का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, तो आप ये ज़रूर डालिएगा। अब ये पनीर का पेस्ट अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें एक कप हरे ताज़े मटर के दाने डालेंगे। ये फ्रेश मटर हैं तो हम इन्हें मसाले के साथ एक मिनट के लिए हल्का सा भून लेंगे। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं या फ्रेश मटर को उबाल कर भी ले सकते हैं, तो आपको उन्हें भूनना नहीं है। बस मटर के साथ ही पनीर डालकर पानी डाल दीजिएगा।
एक मिनट हो गई है, अब ये मटर थोड़ा भुन गई है। अब इसमें एक कप पानी डालेंगे और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप इस ग्रेवी को इस तरीके से चलाकर देख लीजिएगा। मुझे ये अभी थोड़ा थिक लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा पानी और डालूँगी। मैंने इसमें आधा कप पानी और डाल दिया है, क्योंकि हमें मटर को भी अच्छे से पकाना है। अब इसे ढककर गैस के मीडियम फ्लेम पर चार पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। जब तक ये पक रहा है, चलिए तो तब तक हम ये पनीर को भी कट कर लेते हैं। पनीर को आप अपने अनुसार छोटे या बड़े पीसेस में कट कर सकते हैं। अब ये पनीर भी कट हो गया है। चलिए तो अब चलते हैं अपनी ग्रेवी की तरफ। पाँच मिनट हो गए हैं तो अब ये मटर भी अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें 250 ग्राम काट कर रखा हुआ पनीर डालेंगे। पनीर डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा ध्यान से मिक्स करें, पनीर टूटने ना पाए। और अब हम इसे ढककर सात आठ मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे। धीमी आंच पर इसे पकते हुए आठ मिनट हो गए हैं। चलिए तो अब ये मटर पनीर को चेक कर लेते हैं कि मटर पनीर का परफेक्ट टेक्सचर आया है या नहीं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मटर पनीर का एकदम परफेक्ट टेक्सचर आया है और ग्रेवी भी एकदम गाढ़ी हो गई है। तो बस इस स्टेज पर तो अब हम इसमें डालेंगे दो बड़ी चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इन्हें एक मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि सभी चीज़ों का फ्लेवर मटर पनीर में अच्छे से आ जाए। अब ये स्वादिष्ट मटर पनीर बनकर तैयार है। अब गैस को बंद कर देंगे। चलिए तो अब ये मटर पनीर को सर्व करते हैं। और आप देख ही सकते हैं कि मटर पनीर का कितना बढ़िया कलर और टेक्सचर आया है और घर में ही मौजूद चीज़ों से हमने इसे बनाया है। और खाने में तो ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो बार-बार बनाकर खाएंगे। चाहे तो आप इसे सर्व करें पूरी के साथ या जीरा राइस के साथ या फिर नान के साथ, अपने मनपसंद किसी भी तरीके से सर्व करें। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आप भी एक बार ये स्वादिष्ट मटर पनीर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।
अगर आपको हमारी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ जिससे कि चैनल पर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुँच सके। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।